बिस्मिल्ला अर्वक्माने वाहीम, अस्सलाम अलेकुम द्यूर फ्रेंट्स और फामली, आज मैं यह बहुत ही मज़े का फ्रेश फ्रूट क्रीम केक बना रही हूँ, जो के इतना मॉइस्ट, इतना सॉफ्ट बनेगा कि अगर आपने एक दफा बनाया तो आप बार बार और उसके इलावा वनेला एसंस में लोंगी, जी हाफ टीस्पून के करीब में यूज करूंगी और इसके इलावा वन थर्ड जो है टीस्पून बेकिंग पाउडर है, अभी सबसे पहले करना यह है कि हमने एग वाइट्स और एग योक्स इन दोनों को सेपरेट कर लेना है और एग योक्स में हमने चीनी डाल के इसको ब्लेंड कर लेना है, तो यह टेकनीक है जब आपका अच्छा सा सूपर फलफी सा केक बनाना हो तो आप इन दोनों एग वाइट्स और योक्स को सेपरेट बनाईए, फिर मैंने क्या किया है कि जो इतना उसको ब्लेंड किया था क कि वो लाइट से कलर की होगी थी, फिर मैंने उसमें दूद भी डाला है, दो टेबल स्पून और वनेरा एसंस भी डाला है और फिर ब्लेंड किया है, तो यह इस तरह से हो जाएगा, इसके बाद आपने एग वाइट्स को ले लेना है और उनको भी अच्छी तरह से और जो बेकिंग पाउडर है, वो इसके उपर चान रही हूँ, तो चानने से भी जो है वो केक का टेक्श्चर बहुत अच्छा होता है, तो इसके बाद हमने अब मशीन नहीं चलानी, सिरफ हाथ से जेंटली आइस्ता इस्ता से अराम प्यार तहमूल से मिक्स करना है, और य जो है, मैं इन दोनों में जो है, वो इक्वली डाल रही हूँ, केक का बैटर और इस तान से टैप कर रही हूँ, और इसके बाद हम इसको बेक करेंगे, 10-12 मिनिट के लिए 350 डिग्री फॉरिन हाइट पे, फिर आपने क्या करना है, अपने फूट्स को रेडी करना है, में आप जो भी सीजनल फूट्स हैं, आप यूज कीजिए, आजकल मैंगो बहुत अच्छा है में है, वो ज़रूर यूज कीजिएगा, यूके में आजकल इतने अच्छे मैंगो अभी आए नहीं है, इसलिए मैंने वो स्केप कर दिया है, तो अभी जो है, मैं इसको छोटा चोटा सा काट रही हूँ, कीवी फूट को इस तरह से आप काट लीजिए, और कुछ आप स्लाइसे जो हैं, वो गोल काट लीजिए, गरनिशिंग के लिए यूज होंगे, फिर स्टोबरी भी आप इसी तरह से चोटे-चोटे पीसिज में काट लीजिए, और कुछ आप इसी यहां पर यह मैं ब्लूबरीज भी डाल रही हूँ, ताके हम इस फूट को मिक्स करके रखने साइट पे, फिर यहां पर आइसिंग के लिए मैंने विपिंग क्रीम ली है, 280 ml और आइसिंग शुगर, 3-4 तेबल स्पून, अब मैंने क्या किया है, कि इसको जो है, वो क्रीम को डाल दी है, और फिर मैंने इसको विप किया है, 2 मिनिट के लिए, और यह काफी थिक सी होगी थी, तो जब इसकी वो स्प्रेड करने वाली एची सी कंसिस्टेंसी हो जाए, थिक वाली, तो आपने मशीन रोग देनी है, आप इसको हैंड ब्लेंडर से भी कर सकते हैं, कोई मस करके बनाया है, तो इस तरह से आप बना लीजिए, और तकरीबन दो दो टेबल स्पून आपने ये लगाना है, इच लेर पे, और उसके बाद उपर आपने क्रीम से कवर करना है, और फिर मैंने जो है, इसके उपर डाला है, जी फ्रूट, दिल खोल के फ्रूट डालिए, ज सारा का सारा फूट जो है, वो कवर हो जाए, और उसके बाद क्या करना है, जो दुसरी लेर थी, उसके उपर उसको रहके, और उसके बाद फिर से आपने उस पे शुगर सिरप लगाना है, तो ये लगाने के बाद इस पे भी वोई प्रसीजर करेंगे, हम जो क्रीम हमने पलसा केक रेडी है आप इस तरह से क्रीम लगाने के बाद इसको डेकरेट करने के बाद फ्रिज में जरूर रखिएगा तकरीबन बीस से पच्छेस मिनट काफी है नहीं तो आप एक घंटा रख लें तो बेस्ट रहेगा तो बस इसको मैं डेकरेट कर रही हूं जितने भी हमन से स्प्रिंकल की है तो इस तरह से मैंने सिव में जो है आइसिंग शुगर डाल के उपर से ये मैं उपर से चान रही हूं और ये बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही मज़े का बनेगा तो ये बिलकुल केक हमारा रेडी है मैंने फ्रिज से निकाल लिया है अब मैं आ पर ने हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और मैं इंशाला इंशाला नेक्स्ट वीडियो में मेलूंगी एक बिल्कुल नई रेसीपी के साथ तब तक आप मेरी रेसीपी इंजय कीजिए और में साथ पिक्चर्स भी शेयर कीजिए इंस्ट्राग्राम पे मुझे दी पिजए जाजद आला हाफिज